हे गाइस वेलकम बैक मेरा नाम है SMC KAPIL DEV और प्रॉफिट विद फन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गाइस आजकल एक नया स्कैम चल रहा है। जी हाँ, बैठे बिठाए आपके पाई टोकन गायब हो रहे हैं। मतलब जितने आपके पाई कॉइन माइग्रेट हुए उतने ही जीरो हो गए। मतलब अभी माइग्रेट अभी जीरो, अभी माइग्रेट और अभी जीरो। जी हाँ, जैसे ही माइग्रेट होते हैं वैसे ही हो जाते हैं जीरो। अब ये क्यों हो रहे हैं, क्या हो गया है, किसकी नजर आपके वॉलेट पे है? कहीं आप भी वो नहीं, कहीं आप भी तो वो नहीं कि किसी स्कैमर की नजर आपके वॉलेट पे हो। गाइस ये पूरी वीडियो देख लेना, क्योंकि अभी जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखाने वाला हूं उसको देख के आपके होश उड़ने वाले हैं। जी हां, यकीनन मेरे एक यूजर के लगातार कॉइन ही गायब हो रहे हैं, वॉलेट में से कॉइन ट्रांसफर हो रहे हैं। अब ऐसा क्या हो गया? ये सारी चीज हुई है पाई के नए ऑप्शन से, जिसका नाम है पे एंड रिक्वेस्ट। जी हां, पे एंड रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन आया है जिसकी वजह से स्कैमर एक्टिवेट हो गए हैं और वो डायरेक्ट आपको स्कैम में फंसा लेते हैं। अब मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं, स्क्रीनशॉट को ध्यान से देख लेना। यूजर के जो है कॉइन निकले उनके वॉलेट से 291 कॉइन अपने आप जो है उनके वॉलेट से निकल गए। उसके बाद माइग्रेट हुए, माइग्रेट होने के बाद 290 कॉइन दोबारा निकल गए, सेम डेट पे सेम टाइम पे। कुछ टाइम बाद क्या होता है, दोबारा निकल गए। अब ये क्यों हो रहा है? जैसे कि मैंने आपको बताया नए ऑप्शन के कारण हो रहा है जिसका नाम है पे एंड रिक्वेस्ट। अब इस पे क्या करता है स्कैमर, सबसे पहली बात तो ब्लॉकचेन पे जाके दिख जाता है कि किसके पास कितने कॉइन है। अब इसमें क्या होता है, स्कैमर उन वॉलेट के ऊपर नजर रखता है, उनके एड्रेस को कॉपी करता है, राइट। अब जिस दिन वो माइग्रेट हुए आपके वॉलेट में इतने पड़े हैं, स्कैमर जाके इस वाले बटन पे पे एंड रिक्वेस्ट पे दबाता है और यहां पर आपका एड्रेस कॉपी करके और रिक्वेस्ट कर देता है कि आपको इतने कॉइन चाहिए। अब उस रिक्वेस्ट क्या है वो नोटिफिकेशन में आती है, लेकिन गाइज ये नोटिफिकेशन जब आता है तो क्या होता है, अब नोटिफिकेशन में क्या होता है कि आदमी को लगता है कि पाई की तरफ से कुछ नोटिफिकेशन आया है और जब वो नोटिफिकेशन को दबाता है तो आपको ये दिखता है जिसमें पाई एक रिक्वेस्ट होता है, पाई रिक्वेस्ट और कुछ टोकन। अब इसमें क्या होता है, यूजर उस ऑप्शन को दबा देता है, मतलब कंटिन्यू कर देता है। कंटिन्यू करने के बाद क्या होता है गाइस, आपके वॉलेट में जितने कॉइन होते हैं, जितने उसमें रिक्वेस्ट आई होती है, वो एक झटके में वहां से दूसरी जगह ट्रांसफर हो जाते हैं। अब देखिए नए यूजर जो हैं जिनको इन बारे में नॉलेज नहीं है, उनको क्या लगता है कि पाई की तरफ से कुछ ऑप्शन आया है, कुछ अपडेट आया है, उसको देख लो, कंटिन्यू करने से पढ़ा जाएगा। लेकिन क्या होता है, कंटिन्यू करने से आपके वॉलेट के कॉइन जो है वो ट्रांसफर हो जाते हैं। तो ऐसे सभी स्कैमर्स ने आपके वॉलेट पे नजर रखी हुई है। अगर आपको कोई रिक्वेस्ट आती है, अगर आपके नोटिफिकेशन में कोई पॉपअप आता है, तो आपने ध्यान रखना है कि ये रिक्वेस्ट है आपके कॉइन को चोरी करने की। कितना बढ़िया ना, स्कैमर रिक्वेस्ट दे रहा है आपको कि आपके कॉइन निकाल ले, और ऐसे कॉइन लगातार निकले जा रहे हैं। मेरे पास लगातार मैसेज आ रहे हैं, तभी मैंने इसके बारे में रिसर्च की, लोगों से स्क्रीनशॉट मंगाए और सबके स्क्रीनशॉट सेम के हैं। रिक्वेस्ट आती है और कॉइन जो है बाईपास होकर सीधा उनके वॉलेट में, जो स्कैमर है उनके वॉलेट में आ जाते हैं। आप भी अगर मेरी इस वीडियो से स्कैम से बच जाते हैं तो वीडियो बनाना तो सफल हो गया, लेकिन जिन लोगों के साथ स्कैम हो चुका है अब उनका क्या, उनके साथ तो अभी उसकी रिकवरी का कोई ऑप्शन नहीं है, मतलब ये डिसेंट्रलाइज है तो आपके कॉइन वापस तो नहीं आ सकते। लेकिन आपको घबराने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सारा काम रिक्वेस्ट से होता है। जब तक आपके पास रिक्वेस्ट नहीं आएगी, जब तक आप उसको कंटिन्यू करके ओके नहीं करेंगे, आपके कॉइन सेफ है। मतलब ऐसा नहीं है कि एक बार रिक्वेस्ट आई आपके कॉइन चोरी हो गए तो वो बार बार चोरी होते रहेंगे, ऐसा नहीं है। उसको अगली बार भी कॉइन लेने के लिए आपको रिक्वेस्ट भेजनी पड़ेगी, राइट। तो बेचिंत रहिए, अगर आपके पास स्कैम हो भी गया तब भी कुछ घबराने की जरूरत नहीं, जो हुआ उसको छोड़ देते हैं, अगली बार से ध्यान देना। और जिन लोगों के साथ नहीं हुआ, जो लोग लकी हैं और जिन्होंने मेरी वीडियो देख ली है, उन लोगों के साथ आगे नहीं होगा। और यकीनन आगे भी मैं आपसे पाई के नाम पे कोई स्कैम नहीं होने दूंगा, क्योंकि गाइस आपको तो मालूम है Pi Network का नारा है SMC Kapil Dev हमारा है। तो पाई की लेटेस्ट न्यूज देखने के लिए ध्यान देना, सब्सक्राइब करके जरूर जाना, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। तब तक के लिए thank you so much guys.